चलो बच्चा, एक और पॉइंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं axiom 6.3 एंड 6.4। 6.3 का जो कन्वर्स बोला जाएगा वो axiom 6.4 है। बच्चा इसके स्टेटमेंट आपको याद रहने चाहिए, जो मेन पॉइंट है। तो पहले पढ़ते हैं। If the transversal of two parallel line then each pair of corresponding angle are equal. तो अभी बोला गया है कि दो पैरेलल लाइन है और यहां से ट्रांसवर्सल जा रही है, तो ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल की जो पेयर होंगे वो इक्वल होंगे, वो ध्यान में रखना है। समझ में आ रहा है बच्चा? और ये जो पॉइंट बोल रहे हैं वही हमने ये लिखा हुआ है <coughs> सिंबल के फॉर्म में, जहां पे बोला हुआ है कि 1 and 5, 1 and 5, 2 and 6, 4 and 8 और आपको बोला गया है 3 एंड 7। तो ये पेयर कैसे होगी? इक्वल होगी। वर्ड क्या यूज किया है? तो वर्ड ऐसे यूज किया है, if the transversal of two parallel line inter. बच्चे एक वर्ड मिसिंग था जो हमने लिख दिया, if the transversal intersect two parallel line then each pair of corresponding angle are equal. Word क्या बोलेंगे? तो सिंपल बच्चा ऐसे याद रखना है, if transversal intersect two parallel line then pair of two corresponding angle equal. Corresponding angle equal. बच्चा ऐसे थोड़े थोड़े पॉइंट ध्यान में रखना है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट axiom 6.4 जो क्या बोल रही है, if the transversal intersect two line then such pair of corresponding angle are equal. तो उसमें क्या बोला हुआ है, if the transversal intersect two line such that a pair of corresponding angle equal then two line are parallel. तो यहां पे बोल रहे हैं कि सपोज, पहले वर्ड समझना, वो बोल रहे हैं कि टू पैरेलल लाइन, तो यहां पे बच्चा आपको क्या समझना है कि यहां पे दो लाइन है और ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं। यहां पे बोल दिया है कि दो एंगल जो है वो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, तो ये जो दो लाइन है वो पैरेलल है। समझ में आ रहा है बच्चा? फिर से इसमें क्या बोला था कि जब दो पैरेलल लाइन है और एक इंटरसेक्ट करेगी, ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट करेगी, तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल बन जाएंगे। यहां पे बोला हुआ है कि दो लाइन है और ये ट्रांसवर्सल है, तो जो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होता है, तो इसका मतलब ये जो दो लाइन दी हुई है वो एक दूसरे से पैरेलल है। समझ में आ रहा है बच्चा? वर्ड फोकस करना। तो आप बोलोगे if the transversal intersect two line such that the pair of corresponding angle equal then the two line are parallel to each other. पहले वाले में क्या बोला था, if transversal intersect two corresponding, if transversal intersect two parallel line then हम बोले जाएंगे corresponding angle are equal, the pair of corresponding angle are equal. तो ये था हमारा 6.3 जिसमें बोला था ये पॉइंट, और इसमें ये बोला हुआ है कि transversal intersect two line, Transversal intersect two line and corresponding angle are equal, then we can say that two line are parallel to each other. तो ये लाइन है, then two line are parallel to each other. ये axiom 6 पॉइंट हम बोल सकते हैं 2 3 का कन्वर्स 6.4 है। बस बच्चा यही पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, याद भी रखना है, क्योंकि ये स्टेटमेंट आपको बहुत आगे जाके हेल्पफुल होने वाला है, जिसमें ये बोला हुआ है कि जो दो लाइन, जो पहले तो बोल दिया है कि दो पैरेलल लाइन है और कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल जो होंगे वो इक्वल होंगे, उसमें आगे बोला हुआ है कि इफ दो लाइन है और कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल है, तो आप बोलोगे सर इसका मतलब ये हुआ कि ये जो एंगल है वो दो लाइन एंगल बन रहा है उसकी वजह से कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो रहा है, तो ये दो लाइन है वो पैरेलल टू ईच अदर है। समझ में आया बच्चा? थोड़ा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से प्रॉपर लिख लो बच्चा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए एक पॉइंट के साथ।